तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए पॉडकास्ट में, क्योंकि आपको हमारे astrology वाले पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा पसंद है तो हम आपके लिए लेकर आए हैं आज एक मशहूर Astrologer Rajkumar Birla ji और एक मशहूर astrology ऐप के Co-Founder कपिल जी। स्वागत है आप दोनों का। आप दोनों जयपुर से बड़ी दूर से हमारे लिए आए, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो आज हम astrology तो समझेंगे ही और साथ ही साथ astrology से बनाए एक सक्सेसफुल business की कहानी भी जानेंगे। तो किससे शुरू पहले करें, business एस्पेक्ट से या astrology एस्पेक्ट से?
Astrology ही आई थी पहले, तो business तो बाद में खड़ा हुआ है। <laughs> Astrology से ही शुरू करना चाहिए हमें।
तो सर astrology से ही शुरू करते हैं। और सर से हम डिस्कस कर रहे थे कि सर कुछ हमें फ्रेश बताओ, तो सर ने एक बहुत अच्छा पॉइंट बोला कि Bhagwat Gita में भी मतलब astrology के बारे में कहा गया है और कोई जो एस्ट्रोलॉजर Bhagwat Gita के हिसाब से astrology को नहीं समझता वो आपको ज़्यादा अच्छे से गाइड प्रॉबेबली ना कर पाए। तो Bhagwat Gita कैसे astrology से लिंक्ड है ये सर हमें बताएंगे। तो सर प्लीज़।
पहले मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा कि मैंने astrology को स्टार्ट किया था 95 के आसपास, 95 तब 95 से 2000 तक मैं एक कह सकते हैं एक बुक वॉर्म था, जो किताबी कीड़ा होता है ना कि इधर से पढ़ा उधर से पढ़ा पढ़ पढ़ के। जब प्रैक्टिकल के अंदर में आया तो पता चला कि सब इधर से पढ़ते हैं उधर चला जाता है, इधर से पढ़ते हैं। 2002 के अंदर में I started learning from Indian Council of Astrological Sciences Chennai का जो संस्था है, वहाँ से मेरे को किया। तो जब उनको पढ़ना शुरू किया तो वहाँ पे दो चीज़ें बहुत अच्छी होती है, एक तो साइकोलॉजी, एक कर्म सिद्धांत। तो जब कर्म सिद्धांत पढ़ना शुरू किया तो एक समझ में आया कि अभी जो मार्केट के अंदर में जो चीज़ों को बता दिया जाता है, कुछ भी बता दिया जाता है, ये वो ज्योतिष नहीं है। ज्योतिष ओरिजिनली बेस्ड है उस ग्रंथ के ऊपर जिसमें कर्म सिद्धांत का पूरा लेक्चर मिलता है आपको। श्री कृष्ण ने अर्जुन को अध्याय 7 के अंदर में एक श्लोक में बताया था कि इस पृथ्वी पे मेरी प्रकृति के 8 जो दृढ़, अ, प्रकृति है वो है अग्नि, जल, वायु, आकाश और पृथ्वी, और तीस, अ, मन, बुद्धि और अहंकार। ये तो हो गए आपके दृढ़ जो प्रकृति है। ये 8 प्रकृति किस पे काम करती है? जीव प्रकृति पे, जो है चेतना, जो आपकी चेतना साइकोलॉजी है।
चेतना मतलब स्पिरिट
साइकोलॉजी आपका कॉन्शियस, कॉन्शियस और अनकॉन्शियस। आपके अगर कॉन्शियसनेस नहीं है आप नहीं कर सकते इस चीज़ को। तो इसी का एक बैलेंस करके astrology के अंदर में आपको यही आठों एलिमेंट्स, आठों चीज़ें, तो ये आठ तो हो गए आपके एक फिक्स दृढ़ जो हमारे प्रकृति के नियम हैं, जिसको कहते हैं अपरा, परा और अपरा, ये अपरा।
अपरा प्रकृति, अपरा प्रकृति।
अब परा क्या हो गया?
एक जीव जिसके ऊपर ये वर्क करती है, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे एक ह्यूमन बीइंग हो। बिना इसको समझे आप प्लेनेट की पोजीशन को नहीं समझ सकते। हमारे पास ऐसे बहुत क्लाइंट्स आते हैं जिनकी प्रॉब्लम्स कुछ नहीं है, क्या है वो मन जो व्याकुल हो रहा है, बहक रहा है, भटक रहा है, उसका मकान मेरे से दो मंजिल बड़ा, मेरा एक मंजिल कम। ये प्रॉब्लम है कि वो मेरे को देखता है ऊपर से, मैं उसको नहीं देख पाता हूँ। ये उस मन की प्रॉब्लम है। तो ये कृष्ण ने जब Bhagwat Gita में बताया था तो उन्होंने ये बात बताई कि ये है। इसके बाद में सेकंड स्टेप पे उन्होंने क्या बताया, कर्म सिद्धांत। आपको अगर astrology को समझना है, किसी के पास में कोई मैजिक स्टिक नहीं है, no astrologer have magic stick कि किसी का कुछ भी कर देंगे। क्या करेंगे? कर्म सिद्धांत। आपके संचित कर्म जो आपने पिछले जन्म में किए वो आपको एज मैप आकाशीय मानचित्र जब बर्थ हुआ था तब उस समय का मिल गया। उसको हमने आजकल एक सॉफ्टवेयर में डाल करके एक कुंडली बना करके आपको दिखा देते हैं कि भाई ये हमारी कुंडली है। अब उसको जब रीड करते हैं तो हमको पता चलता है कि आपके पास्ट लाइफ में आपने कितने पाप किए हैं, कितने पुण्य किए हैं और कितने आपको उसके पॉजिटिव सिंस जिसको अपन कहते हैं श्राप, और कितने अपने पॉजिटिव ब्लेसिंग्स जिनको अपन कहते हैं पुण्य, गैदर करके किया। जब हम ये पढ़ते हैं तो हमको एक पता चलता है कि एक चार्ट के अंदर में एक मोटो है, एक गोल मिला है इस इंसान को कि इसको करना क्या है। क्या है वाकई में ये सिर्फ आ, इस पृथ्वी पर जन्म लिया है, पढ़ेगा, शादी करेगा, बच्चे पैदा करेगा, उनकी शादी करेगा और चलता बनेगा, क्या यही इसका मोटो है या वाकई में कुछ करने आया है? उस मोटो को पकड़ के अगर हम यूटिलाइज करते हैं, जो होता है हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है क्रियमान कर्म। जो आप कर रहे हो, आप मैं आपके यहाँ आया हूँ या आप मेरे बैठे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं, ये भी हमारा कर्म है, हम क्रियमान कर्म कर रहे हैं। इन कर्मों को हम डिफाइन करते हैं कैसे करना चाहिए। हम आपके प्लेनेटरी पोजीशन को पकड़ते हुए कि यार इस इंसान का पर्टिकुलर प्लेनेट कुछ ब्लेसिंग्स लेकर के आया है और वह चाहता है कि इसके कर्मों में इंटरेक्ट किया जाए, तो हम उसको जब डायरेक्शन दिखाते हैं कि भैया इस पाथ पे आके इसको यूटिलाइज करो, आपको आपका गोल मिल जाएगा। प्लस अगर आपके कुछ पास्ट लाइफ के सिंस भी हैं तो हम उसी कर्मों के द्वारा रेमेडियल वे में उनको क्लींजिंग करवाते हैं कि भैया चेंज तो नहीं कर सकता मैं आपके, अगर किसी के लगन में कोई पर्टिकुलर प्लेनेट नीच का आ गया है, कोई मैजिशियन कोई एस्ट्रोलॉजर निकाल के वहाँ से वहाँ नहीं रख देगा, पर क्या करेगा, उसकी एनर्जी को न्यूट्रलाइज करके उसको पॉजिटिविटी की तरफ डाइवर्ट करेगा कि भैया ये शांत हो जाए और जो हमारे अच्छे प्लेनेट है उनको हम यूटिलाइज करके राइट पाथ की जीवन के उद्देश्य को सफल बनाएं। अब जब हमने संचित कर्म समझ लिए, क्रियमान कर्म समझ लिए। इसके बाद में क्या बनता है हमारा प्रारब्ध, दिस इज फ्यूचर। इस जन्म में जितना भुगतोगे भुगतोगे, नेक्स्ट जन्म में बाकी का मिलेगा। तो अगेन एक जो नेक्स्ट साइकिल आएगी ये प्रारब्ध उसमें जाकर के मिलेंगे, फिर आपको संचित कर्म में मिलेंगे। तो अभी आपने क्या बनाया अपना प्रारब्ध। अब इस प्रारब्ध के अंदर में आपने एक क्वेश्चन है कि अगर मैं कहूँ कि आप मेरे को पूछते हो कि मैं कितना परसेंटेज आपका लक या डेस्टिनी चेंज कर सकता हूँ, तो मैं एक बात कहूँगा कि ये आपके एफर्ट्स निर्भर करते हैं how much you are dedicated to change them. अगर आप में विल पावर है, डेडिकेशन है, then you can change it at least 40-50%। But 50% तो वो प्लेनेट वहाँ बैठा है, उसको अपने को कंट्रोल करना है, उसको पॉजिटिव बनाना है, वो अपन कर सकते हैं by the help of same Bhagwat Gita, जिसने ही धर्म अर्थ काम मोक्ष ये चार चीज़ें समझाई थी। यही धर्म अर्थ काम मोक्ष आपको होरोस्कोप के अंदर में फर्स्ट हाउस आपका धर्म है, सेकंड हाउस आपका, अम, अर्थ है, थर्ड हाउस आपका कर्म है और फोर्थ हाउस आपका मोक्ष है। तो यही चार चार का सीक्वेंस चल के धर्म अर्थ काम मोक्ष का पूरा एक बैलेंस बनता है। यही सब चीज़ें आकर के कर्म सिद्धांत की पूरी Bhagwat Gita जो इंसान, जो एस्ट्रोलॉजर ने नहीं पढ़ी है, वो कर्म सिद्धांत को नहीं समझ सकता है, वो धर्म अर्थ काम मोक्ष को नहीं समझ सकता है, ना वो उसको इंप्लीमेंट कर सकता है। तो क्योंकि मैं भी नहीं समझता था, मैंने आपको बताया 95 टू 2002 तक जब तक मैं था तब तक मैं बुकवर्म था, सिर्फ प्रैक्टिकल प्रिडिक्टिव astrology को समझता था कि ये ग्रह यहाँ आएगा तो ये रिजल्ट ये है। पर जब आईकोस को ज्वाइन किया तब उस समय फर्स्ट 6 मंथ का जो सेमेस्टर होता है वो एक बोरिंग सेमेस्टर होता है, उसमें साइकोलॉजी और कर्म सिद्धांत बनना बहुत बोरिंग होता था। पर जब होता है बेस ही यही है, रूट कॉज ही यही है इस ज्योतिष का, इसको बिना जाने मैं किसी का प्रिडिक्शन नहीं कर सकता, मैं किसी को समझ नहीं सकता कि आप मेरे सामने बैठे हो, आपके कर्म मुझे बता रहे हैं कि यार आप एक सोल्जर टाइप की एनर्जी लेकर के आए हो, और मैं आपको बोल दूं कि नहीं यार आप तो इस टेबल पे जाके आपको तो नौकरी करनी है और बैठे रहना है, आप वहीं पे ही कुछ ना कुछ अपने आप को ही हार्ट करते रहोगे, अरे यार कहाँ आके फंस गया। उस एनर्जी को यूटिलाइजेशन राइट पाथ पे होना बहुत ज़रूरी है। तो astrology is connected with purely karma siddhanta and karma siddhanta is coming from purely from Bhagavad Gita.
Sir इसमें अगर पास्ट लाइफ की बात करी जाए तो कितना डिटेल में जाके पता लगता है कि मतलब ये भी पता चल जाता है कि आप पिछले जन्म में क्या थे। और सीधी बात है तो आप
पास्ट लाइफ रिग्रेशन नहीं है ये, पास्ट लाइफ रिग्रेशन नहीं है ये।
मैं, मैं क्लियर करूँ इसको आपको कि देखिए आजकल
सर इसमें ना मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ। जैसे आप हम ना यहाँ पे काफ़ी astrologers के साथ बैठे हैं, तो हमने ये सुनने को कम मिला है कि पिछले जन्म के जो भी तुम्हारे बैड डीड्स या गुड डीड्स थे उस हिसाब से तुमको नए वाले जन्म में, एग्जिस्टिंग जन्म में स्टार्स या तुम्हें ग्रह मिलेंगे। तो इसको थोड़ा टेक्निकली बताओ, because how can you be so sure कि तुमने पिछले जन्म में क्या करा, उस हिसाब से तुमको इस, इस जन्म के स्टार्स और ग्रह दिखेंगे या मिलेंगे।
देखिए नाइन्थ हाउस एक होरोस्कोप के अंदर में आपका इस जन्म का पुरुषार्थ, आपका संचित आपका एक धर्म का स्थान है जो आपके कर्म को लेके आया कि कितना भाग्य लेकर के आए हो आप, लक डेस्टिनी जो आप लेकर के आए हो, अगर ये अच्छी है, स्ट्रांग है, तो ये बताती है कि आपने कुछ पिछले जन्म में अच्छे कर्म किए थे। पर अगर मेरे को उन कर्मों को पढ़ना है कि पिछले जन्म में मैं क्या था, क्या करना चाहता था या क्या किस टाइप की मेरी लाइफ पाथ था, तो मुझे astrology के अंदर में एक सिद्धांत होता है, भाव भावार्थ सिद्धांत। जिस भाव को आप कैलकुलेट करना चाहते हो उससे उतने भाव आगे चले जाओ। तो नाइन्थ से जब मैं नाइन्थ जाके गिनूंगा तो मुझे फिफ्थ हाउस मिलता है, जो मेरे को इंडिकेट करता है कि what I have connected with my past life. अगर मेरा फिफ्थ हाउस नाइन्थ हाउस से कहीं भी कनेक्टेड नजर आता है तो ये क्लियर कट इंडिकेशन देता है कि मेरे इस जन्म में पिछले जन्म के कुछ अधूरे काम हैं जो मैं फुलफिल करने के लिए मुझे रीबर्थ मिला है, जो मेरे को उद्देश्य है मेरा। वन फाइव एंड नाइन ये आपका धर्म का हाउस होता है, ये एक त्रिकोण होता है, ये कनेक्टेड करता है आपको धर्म से। अगर इसमें आपका एक पाँच नौ का कनेक्शन कहीं भी हाउसेज में बनता है, it's clear cut indication that this this life is not a normal life. You got this कि आपको पिछले जन्म के कुछ अधूरे कर्म या कार्य हैं उनको फुलफिल करना है।
और ये सब कुंडलियों पे अप्लाई होता है, ऐसा नहीं है।
सब कुंडली में अप्लाई होता है। अब बात आते हैं आपके सवाल की कि पास्ट लाइफ रिलेशन हम जान सकते हैं कि हम क्या थे। देखिए यहाँ पर एक कंट्रोवर्सी वाला सब्जेक्ट है, इस पर आप मेरे से दो तीन दिन भी बहस करवाओगे तो मैं तैयार हूँ, मैं कर लूँगा, पर इसका कोई निष्कर्ष कुछ नहीं निकलना है, क्योंकि जब पास्ट लाइफ रिलेशन के अंदर जाएंगे, हिप्नोटिस करके आपको बिठा दिया जाएगा कि आ, आप पिछले जन्म में ये थे, कुंडली से दो बार तीन बार, तो वहाँ पर आपको ऑथेंटिक आंसर, कोई थ्योरेटिकल कोई एक थंब रूल नहीं मिलने वाला है।
पर ये उससे नहीं, ये कुंडली से पूछ रहे हैं।
पर astrology के अंदर में अगर मेरा फिफ्थ हाउस के अंदर में मेरे को जुपिटर मिला है तो इट मीन्स कहीं ना कहीं मैं स्पिरिचुअलिज्म से कनेक्टेड था पास्ट लाइफ में। अगर मुझे कहीं ना कहीं वीनस मिला है तो somewhere it connected with my creativity skills, या मैं किसी कलात्मक चीज़ों से जुड़ा हुआ था। तो हम यहाँ पर उस थंब रूल, हम उस चीज़ को लेकर के फिक्स हैं कि भाई ये प्लेनेट इन्फ्लुएंस कर रहे हैं तो मैं कहीं ना कहीं मेरा कोई पास्ट लाइफ का एक कनेक्शन नजर आ रहा है।
बेसिकली जनरल जनरल आइडिया मिल जाता है कि क्या होगा, एग्जैक्टली नहीं पता लगता।
एग्जैक्टली।
एक
बाकी योनियाँ कितनी थी, इतनी योनियों के अंदर में से आपकी कौन सी योनि में आप पास्ट लाइफ में थे, यू कांट गेट इट, क्योंकि हो सकता है कि संचित कर्म जो आपके पिछले जन्म के मिले हैं अभी तो उसके पिछले जन्म के भी ड्यू चल रहे हों, तो इस, इसको अपन यूं नहीं गिन सकते। पर हाँ, ये एक, एक, एक आपको ऊपरी तौर पे पता चलता है कि पास्ट लाइफ में आपने पाप किए, पुण्य किए, कि जैसे अगर मैं आपको बताऊं, एक बहुत एक बड़ा एक आजकल मैथ चलता है कि आपको पितृदोष है, आपको मातृदोष है, ये दोष है, ये सब चलते हैं।
काल सर्प दोष है।
ये सब इसी से कनेक्ट होकर लोग देखते हैं। इन हाउसेस को ही देखेंगे एक पाँच नौ को कि भैया यहाँ पे क्या क्या प्लेनेट कंजक्शन कर रहे हैं, तो उसी के डेवलपमेंट के हिसाब से बताते हैं कि भैया आपको ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो हो रहा है।
सर अभी आपने बातों बातों में एक बात कही थी कि अगर किसी को अपनी डेस्टिनी बदलनी है तो वो कितना, कितने परसेंट उसे चेंज करता है, वो उसकी डेडिकेशन पे डिपेंड करता है। तो अगर बंदा बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड है इस जन्म में अपने प्रेजेंट Karma को बदलने के लिए, तो क्या उसके जो स्टार्स उसको मान लो फेवर नहीं कर रहे थे, तंग कर रहे थे, क्या वो ऑटोमेटिकली भी शांत हो सकते हैं या फिर उसको आपकी हेल्प लगेगी या कुछ कर्म ऐसे करने पड़ेंगे, या बाय चांस ऐसे कर्म बन जाते हैं कि वो अपने आप ही, जैसे कहते हैं ना मेहनत करो सब तुम्हारी किस्मत तुम्हारी मुट्ठी में है टाइप्स। अगर कोई आज तक किसी एस्ट्रोलॉजर के पास नहीं गया, बस अपनी मेहनत में लगा हुआ है लगा हुआ है, तो उसे सक्सेस मिलेगी, उसके ग्रह अपने आप शांत हो जाएंगे या कैसे होगा?
यहाँ पे मैं दो बात ऐड करना चाहूँगा आपके इसमें कि जब मैंने आपसे ज्योतिष की बात करी थी तो मैंने आपको बताया था संचित कर्म, क्रियमाण कर्म और प्रारब्ध। संचित कर्म के बेस पे आपको एक दशा मिली है, विंशोत्तरी दशा। वैसे तो बहुत सारी दशाएं, पर मैं सिर्फ एक टॉपिक की बात करता हूँ, विंशोत्तरी दशा। वो एक 120 साल का कैलकुलेशन थी। पहले की उम्र में मनुष्य की आयु 120 साल होती थी, वो 120 साल की है। अब आपको मैं कहूँ कि आपके को बाय बर्थ की कोई ऐसी महादशा मिली है जहाँ पे आपको आपका छः आठ बारह एक्टिव हो रखा है, या आपको मार्केश की महादशा मिली हुई है, बादकेश की महादशा मिली हुई है, वो है आपको भुगतनी भुगतनी है। अगर मैं भी आओ, मेरे पास भी आओगे तो मैं उसमें आपको जो गाइडेंस करूँगा, मैं आपको जो हेल्प करूँगा, उसमें क्या होगा, एक हीलिंग हो जाएगी कि वो जो एकदम से नेगेटिव ऑफ द ट्रैक जाने वाली आपकी लाइफ थी, वो ऑफ द ट्रैक ना जा करके ऑन द ट्रैक रहेगी, पर विथ स्लो स्पीड, वो स्पीड नहीं पकड़ेगी। पर मैं ये कह दूं कि मैं वो जो दशा जो आपको घात या मार्केश या आपका छः आठ बारह इस तरीके का कुछ एक चलना था जो आपको भुगतना ही है, मैं उसको ही हटा करके उसके बदले में दूसरी महादशा ला के रख दूंगा, वो पॉसिबल नहीं है। तो आपके डेडिकेशन वर्क करेगी, आपकी आस्था वर्क करेगी, क्योंकि देखिए आस्था में सब कुछ है। आपका भगवान पे कितना फेथ है, आप कितना भगवान करते हो, वो उस पर डिपेंड करता है। आज जैसे भी आपने कहा कितना चेंज, मैं कहता हूँ आप कितना परसेंटेज आप डेडिकेटेड हो एक प्रॉपर वे में प्रोसेस करने के लिए। मैं एक उदाहरण के लिए आप ही की बात के ऊपर मैं एक टॉपिक जोड़ता हूँ। आपको मैंने कहा कि आप मेरे को दान करना है, आप दान करते हो, मेरे अनुसार चल रहे हो। आप दान किसको कर रहे हो, सुपात्र को कि कुपात्र को? ये एक बहुत बड़ा लॉजिक आएगा, ये भी गीता का ही आएगा। सुपात्र को करना है, कुपात्र को नहीं। अब दान करना क्या हुआ, मैंने आपको कहा कि आप आ, किसी भी वृद्ध वृद्ध आदमी को खाना खिला दो या आप वृद्ध आदमी की हेल्प कर दो। आपने जाके मंदिर के बाहर बैठे हुए किसी देखा यार ये बूढ़ा आदमी बैठा हुआ है, ये बुजुर्ग बैठा हुआ है, सौ रुपये दे दिए। अब वो सौ रुपये ले जा करके जुआ खेलता है, सट्टा खेलता है, दारू पीता है। आपने उसकी हेल्प करी एक निष्ठा के साथ में, पर उसने उसका दुरुपयोग किया, वो कुपात्र के गिनती में आ रहा है। यहाँ पर आपको क्या, आपको लगता है कि आपको जो रिजल्ट्स मिलने चाहिए थे वो रिजल्ट्स मिले? दूसरी चीज़ ये एक बहुत बड़ा एक लॉजिक हो गया आजकल लोगों के दिमाग में क्या आ गया, इनके सौ रुपये कहीं गिर गए, अरे आज शनिवार था, दान हो गया। मंदिर के बाहर से कोई आपके जूते ले गया, आज मंगलवार था, जूते ले गया, चलो दान हो गया। ये दान नहीं है। दान करने के लिए पहले आपको एक संकल्प लेना होता है कि मैं, देखो दो चीज़ों को आप समझे, ये गीता के अंदर में लिखी हुई है, एक निष्काम दान, एक कार्य, कार्य विशेष दान। मतलब आप किसी कार्य की इच्छा से कुछ पर्टिकुलर चीज़ कर रहे हो। मैं अगर पर्टिकुलर कह रहा हूँ आपको कि आपका केतु खराब है और आपको कुत्ते को खाना देना है, तो आप ऐसे ही बिस्कुट खड़ा दिया, डाल दिया, ये कर दिया और बिस्कुट खाया नहीं खाया, उसके बाद लोगों ने उसके ऊपर पाँव फेर करके चलते बने, ये दान नहीं आएगा। आपने कह दिया कुत्ते को डाल दिया, कुत्ते ने खाया क्या? नहीं खाया, ये आपको खाना ना था। अब आप वही रोटी अपने खाने की रोटी में से एक निकाल के अलग करो और उसको बाद में कुत्ते को खिलाना, ये आपका अपना दान है जो आपने अपने अंश में से निकाला है। तो कोई भी आपको दान करने का एक प्रोसीजर होता है, ऐसा नहीं है कि मैंने आपको बोला, आपने हर जगह जाके देखा ये पैसा, अब वो पैसे का काम यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। आप उस चीज़ को समझो कि आप कहीं चिड़ियाओं को अनाज डाल रहे हो और वहीं पे ही कोई बिल्ली या वो बैठ के रोज़ ताक लेके बैठी रहती है, आपके ही अनाज पे पक्षी आते हैं और वो चपटा मार मार के खा रही है। आपको उनकी सिक्योरिटी भी सोचनी है कि मैं जो पुण्य करना चाह रहा हूँ क्या वो ऑथेंटिक हो रहा है नहीं हो रहा है। हम लोग पूजा करने के लिए बैठते हैं, आप सोचिए इस फास्ट मूविंग लाइफ में कितने जनों के पास में समय है कि वो 108 बार महामृत्युंजय के जाप कर लेगा या कोई भी एक मंत्र को 108 बार कर लेगा। यहाँ तो 2-4-5 मिनट में तो उसका दिमाग घूमेगा, टाइम हो रहा है ऑफिस का, ऑफिस जाना है, लेट हो रहा हूँ, नाश्ता बना कि नहीं बना, पीछे से आवाज़ आ रही किसी की। सबसे बड़ी चीज़ है आप जो भी चीज़ करें आप सबसे पहले उसको एनर्जाइज करें। अगर मैं इस गिलास के अंदर मैं पानी भी रखता हूँ और मैं इसको एनर्जाइज करता हूँ, इसके अंदर भी, भी मेरी एक शक्ति आएगी। उसके बाद आप उसको दान करें। आपका जब तक उसमें एनर्जी नहीं मिली, आपने सिर्फ एक ऑनलाइन पेमेंट कर दिया कि भैया इसको आदमी को पाँच हज़ार रुपये दान कर देना, ये दान नहीं है। आपकी एनर्जी यूटिलाइज होनी चाहिए हर चीज़ के अंदर में, तो आपको उसका रिजल्ट श्योर मिलेगा। आज नहीं कल मिलेगा, पर मिलेगा। और उस
तो to answer your question, I think what is trying to say कि इनकी ज़रूरत तो पड़ेगी, क्योंकि ये गाइडेंस यही देंगे आपको कि आपको एग्जैक्ट कौन सा ग्रह से पीड़ित हो आप, आपको किस तरीके के उपाय करने चाहिए, ये तो आपकी कुंडली ही बताएगी। और कुंडली पढ़नी आपको नहीं आएगी, वो तो एस्ट्रोलॉजर को ही आएगी। तो एस्ट्रोलॉजर तक जाना ज़रूरी है।
तो बेस वही रहेगा, सिर्फ आपको अपने चीज़ों को राइट पाथ पे ही करना है, आप कर सकते हो। पर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कोई कह दे कि मैं शनि की महादशा है उसको हटा करके किसी और के ला के रख दूंगा, वो पॉसिबल नहीं।
सर यहाँ पे ना एक क्वेश्चन ये भी आता है, काफ़ी लोग ये क्वेश्चन ला सकते हैं कि यार ठीक है भगवान ने जो हमारे नसीब में दिया है, जो स्टार्स और ग्रह थे हमारे साथ, ठीक है, तो अब आप जो रेमेडीज़ बता रहे हो तो ये तो क्लियर कट ऐसा नहीं होगी अच्छा जो भगवान ने तुम्हारे नसीब में दिया तुम उसे सीधे चैलेंज कर रहे हो, मैं इसे ठीक कर दूंगा, इसे ऐसे कर दूंगा, इसे वैसे कर दूंगा। तो कुछ लोग बोलते हैं यार मेहनत ही कर लो, अपने कर्म पे ध्यान दो, मत छेड़ा छाड़ी करो अपने स्टार्स और अपने ग्रह के साथ, जो तुमको भगवान ने दिया उस पर बिलीव करो और आगे बढ़ो। यहाँ पे ये क्वेश्चन भी आता है काफ़ी लोगों का।
वही बात ले दे करके वही पॉइंट आ गया। आपने कह दिया कि मेरे संचित कर्म खराब है तो भग-, जो चल रहा है उसको चलने दो, क्रियामान कर्म कुछ अच्छे करो ही मत। ये चाय पड़ी है, जब तक मैं प्रयास करके चाय को अपने मुंह में नहीं डालूंगा, चल के तो मेरे मुंह में नहीं आएगी, कर्म तो मुझे करने पड़ेंगे। अब मैंने अगर आपको गाइड किया है कि आपका पर्टिकुलर प्लेनेट बाधक हो रहा है या आपको इस समय इसकी दशा या ट्रांजिट गलत चल रही है, इसको आप पर्टिकुलर इस वे में ठीक कर सकते हो या ठीक नहीं भी कर सकते हो तो कुछ हद तक न्यूट्रलाइज कर सकते हो, इसको कूल कर सकते हो। अगर आपने जैसे ही प्रयास शुरू किए ना तो आपको रिजल्ट्स आएंगे, चेंज होगा, डेफिनेटली होगा। कितना परसेंटेज होता है ये डिपेंड करता है कि किस स्थिति के प्लेनेट से। अब कोई बिल्कुल ही कंबस्ट प्लेनेट बैठा हुआ है या बिल्कुल ही कोई ऑफ द ट्रैक प्लेनेट बैठा हुआ है, अब मैं उसको कह दूँ कि नहीं मैं उसको बिल्कुल लाभ भवन में लाके बिठा दूंगा कि ये पैसा देना शुरू कर देगा, ऐसा नहीं होगा। पर आपका जो कहना है चेंज होगा, कर्म होता है, कर्म करने का एक तरीका होता है, आप उसको प्रॉपर चैनल को यूज़ करेंगे तो रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेंगे।
सर एक चीज़ और बताओ मेरे को कि जन्म के टाइम आप कह रहे हो कि आसमान में एक हॉरोस्कोप बन गया, प्लैनेट्स की एक डिग्री, और वो डिसाइड हो गई कि आपके इस हाउस में ये प्लैनेट, तो बार बार क्यों astrologers को कंसल्ट करना पड़ता है? क्या ये चेंज होता रहता है टाइम के साथ?
एग्जैक्टली।
करंट टाइम तो चेंज हो ही रहा है ना लगातार, तो आपके बर्थ के टाइम पे जो मानचित्र था वो तो बन गया, अब उसके ऊपर ओवरलैप क्या करोगे तुम, current position of the planets, तभी तो समझ में आएगा कि हो क्या रहा है, आज के समय पे क्या हो रहा है।
देखिए इस चीज़ को अपन प्रैक्टिकल साइंस के वे में समझें। यहाँ पर हर दिन प्लेनेट चेंज हो रहा है, हर दिन नक्षत्र अपना एक नक्षत्र चेंज कर रहा है, चंद्रमा रोज एक नक्षत्र से जाता है, उसमें भी चार चरण है, तो ट्रांजिट तो कंटिन्यू हो रही है। अब वह ट्रांजिट आपके बर्थ के प्लेनेट के ऊपर से होती है, वही रिजल्ट करती है कि आपके जन्म के प्लेनेट को इस समय कौन सा ट्रांजिट वाला प्लेनेट इफेक्ट कर रहा है। अगर कोई प्रिडिक्टिव astrology में टाइम ऑफ फ्रेम निकाला जाता है, इसको हम कहते हैं टाइम ऑफ फ्रेम, वो तीन ही चीज़ों पे निकलता है, जन्म का जन्म का चार्ट, ट्रांजिट और दशा। जब तक ये तीनों आपस में कोऑर्डिनेट नहीं करेंगी तब तक लाइफ का कोई टाइमिंग ऑफ इवेंट नहीं आएगा। ऐसा नहीं है कि अगेन एंड अगेन एक ही जगह प्लेनेट आ रहा है, क्योंकि देखो आप प्लेनेट तो रोज आएगा, हर सत्ताईस दिन बाद चंद्रमा वहीं आ जाएगा, तो ये कि हर सात दिन बाद मेरे को ये चीज़ मिलेगी नहीं, दशा में वो चीज़ होगी। तो यहाँ पर मूविंग होता रहा है, कुछ भी चीज़ स्थिर नहीं है।
सर थोड़ी अब आपके Anytime Astro पे आते हैं और उसकी जर्नी कैसे स्टार्ट हुई, आपने कैसे इसको एज अ business सोचा?
आप खुद बहुत astrologers के पास जाते रहे हो क्या बचपन से?
astrologers के पास जाना तो वहाँ लग, लगा ही रहता था।
बचपन से आपकी फैमिली मानती थी?
देखिए मेरी फैमिली क्या, भारत की हर फैमिली में जो भी मदर्स हैं वो मानती हैं, जहाँ तक मैंने देखा है वहाँ तक तो मानती हैं।
बट आपने हमें ऑफ द कैमरा बोला था कि मैं इतना नहीं मानता था, पर क्यूरियस रहता था हमेशा। तो
क्यूरियस रहता था बिकॉज दैट्स द, वो मेरी स्पिरिचुअल साइड है खैर, पर वो क्या है कि Bhagwat Gita की बात कर रहे थे तब अपन, कि मेरी क्यूरियोसिटी तब शांत हुई जब Bhagwat Gita मैंने पूरी पढ़ ली, and that gave me a lot of peace. मेरे को बहुत शांति मिली थी वो पढ़ने के बाद। देयर इज़ नो लिटरेचर, कोई और ऐसा लिटरेचर नहीं है जो मैंने पढ़ा हो जिससे मुझे उतनी शांति मिली हो। astrology 2018 में हमने सबसे पहला प्लेटफॉर्म बनाया था जो कि astrology से रिलेटेड था, उसका नाम था एम पंचांग, और उसको बहुत सक्सेस मिली थी। दी ऑर्गेनिक ट्रैफिक जो हम उस पोर्टल पे ला पाए ड्यू टू द फैक्ट कि इतनी ज़्यादा ऑर्गेनिक सर्चेस थी पंचांग को लेकर के, दैट इज़ मोटिवेटेड अस।
बट थोड़ा इससे थोड़ा इससे पहले आते हैं कि आपने ये चूज ही क्यों करा, मैं ये जानना चाह रहा हूँ पहले कि ऐसा।
ये चूज, ये एक ना एक रिक्वायरमेंट हमें दिख रही थी कि astrology को जो बेचा जा रहा है वो डरा के बेचा जा रहा है, वो मूल सिद्धांत के खिलाफ है। जिसका भी astrology में थोड़ा भी विश्वास है उसको पता है कि astrology को एज अ गाइडेंस देना चाहिए अपने पास अगर कोई पूछने आया है तो। हमें वैसा एक्सपीरियंस नहीं मिल रहा था, हमने काफ़ी चीज़ें करी ऐसी जिनसे हमें फ़ायदे की जगह नुकसान हो गया। तो ये चीज़ें अवॉइड करने के लिए when we got into it, तो पहला प्लेटफॉर्म ने बनाया एम पंचांग। उस पर जब ट्रैफिक आ गया, वी गेन कॉन्फिडेंस, तब हमारा ये फ्लैगशिप प्रोडक्ट हमने डेवलप किया था, Anytime Astro है इसका नाम। दो हज़ार ट्रस्टेड astrologers हैं और एक करोड़ से ज़्यादा क्लाइंट्स हैं जो हमसे जुड़े हुए हैं अभी। तो आ, लोगों का विश्वास है और astrologers का भी विश्वास है कि इतनी बड़ी टीम लेके बैठे हुए हैं हम, अच्छा लगता है।
तो सर ये जो जैसे आप कह रहे हो ट्रस्टेड astrologers, तो इनको ट्रस्ट करने का प्रोसेस क्या होता है, कैसे आप फिगर आउट करते हो? जैसे आपने एक प्रॉब्लम फेस करी कि आपने कुछ ऐसी चीज़ें करी जिससे आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो गया, और जहां आपके पास प्लेटफॉर्म है जहां 2000 लोग लिस्टेड हैं, उन 2000 में से कोई भी एक अगर नहीं सूट करा तो आपके पूरे प्लेटफॉर्म पे बात आ जाती है।
अब बात यही है कि हम भी बहुत सजग हैं इस चीज़ को लेकर के। हमारी बैक एंड टीम है, अब 2000 astrologers को संभालने के लिए हमारे पास 100 जनों की बैक एंड टीम भी है। तो ऐसा नहीं है कि आ, ये सब कुछ ऐसे ही चल रहा है। It takes a big team to actually make it work. तो अगर ये 2000 astrologers हैं, इनका एक ऑनबोर्डिंग प्रोसेस है। ऑनबोर्डिंग प्रोसेस के अंदर देयर आर मल्टीपल चेक्स जिनके थ्रू इनको पास करना होता है। दे उनकी जो सर्टिफिकेट्स हैं या फिर उन्होंने जो भी पढ़ाई करी है astrology से रिलेटेड उसके सर्टिफिकेट्स जमा होते हैं। There is a lot of documentation जो कि इन्वॉल्व है, ताकि हम वेरीफाई कर पाएँ कि आप जो कह रहे हैं उसमें सत्य है नहीं है। एक एस्ट्रोलॉजिकल टेस्ट है जिसको आपको पास करना होता है। Until you clear that, you cannot be onboarded as an astrologer.
And uh, अगर आप थोड़ा बता सकते हो कि इफ़ किसी को कंसल्टेशन लेनी है आपके ऐप के थ्रू तो what is the process?
The process is that you go to Google Play Store if you have Android, if you have iOS, you go to App Store, you download our app, it's called Anytime Astro. वहाँ पे राजकुमार जी भी मिल जाएंगे आपको।
अच्छा,
तो अगर राजकुमार जी से बात करना चाहते हैं तो राजकुमार जी वहाँ पे होंगे। जब भी ये ऑनलाइन होंगे वहाँ पे हमारे टॉप astrologers में ये दिखते रहेंगे।
अच्छा।
इन अब astrologers के एक्सपीरियंस के हिसाब से उनके रेट्स डिफर करते हैं और उसके रेट्स हैं जो वो हमें अग्री करने पड़ते हैं उनके साथ।
if I ask minimum rate क्या रहता है?
Minimum rate it starts from 15-20 rupees a minute as well, and which is not that expensive, right? अगर आप जाते हैं किसी एस्ट्रोलॉजर के पास और आपको 300-400 रुपये में बहुत अच्छी सलाह मिल जाती है, बहुत अच्छी विन विन सिचुएशन है ये।
ये तो बहुत अच्छा रेट है क्योंकि हमारे पास लोग आते हैं जो पर मिनट का काफ़ी ज़्यादा चार्ज भी करते हैं।
अब वो एक्सपीरियंस के ऊपर है। इफ़ यू आर, तो हमारे यहाँ पे if you have money and if you really want to get good guidance, अगर आपको अच्छी गाइडेंस चाहिए, आपको चाहिए मैं टॉप एस्ट्रोलॉजर से ही कंसल्ट करना चाहता हूँ, जैसे राजकुमार जी हैं, ऐसे और भी हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, उत्सव हैं, आचार्य भूषण जी हैं, काफ़ी सारे astrologers हैं जो कि अवेलेबल हैं। उनके रेट्स डिफर करते हैं based on the experience that they have.
Sir सिर्फ एक्सपीरियंस ही है जो डिफर करता है, स्किल्स also.
एक्सपीरियंस और skill, Skill as well, because
मतलब अगर कोई पंद्रह पंद्रह रुपये ले रहा है एक मिनट के तो वो अच्छी गाइडेंस नहीं देंगे क्या?
ऐसी बात नहीं है, पंद्रह रुपये जब दे रहे हैं मिनट के तो वो हमारे प्लेटफॉर्म से अभी नए जुड़े हैं। सबसे पहली बात तो ये है, हमारे पास डेटा नहीं है अभी उनके लिए कि हम उनके रेट्स को जस्टिफाई कर पाएँ अपने क्लाइंट्स के लिए, या फिर उनका कोई पुराना ट्रैक रिकॉर्ड हो जिसको वो प्रूव कर पाएँ।
All right, all right.
अगर वो प्रूव कर पाते हैं कि वो लायक हैं दो सौ रुपये पर मिनट चार्ज करने के और उन्होंने ऐसा काम कर रखा है पहले, तब हाँ obviously
But when it comes to astrology तो पंद्रह रुपये वाले भी प्रिसाइज हैं and even
they are very good at what they do, they may not have as much experience. अब astrology में पढ़ाई तो है ही है, साथ में एक्सपीरियंस भी है, प्रैक्टिकल नॉलेज जो आपको चीज़ें सिखाती है वो आपको सिर्फ किताबी नॉलेज से नहीं पता चल सकता।
हाँ सर, इसमें एक प्रॉब्लम भी है, मैं सर के सामने पूछ रहा हूँ आपसे, बट बीइंग अ बिजनेसमैन मैं नहीं पूछ रहा हूँ, क्योंकि astrology एक ऐसी चीज़ है जिसमें इंसान पर्सनली ट्रस्ट करता है।
हाँ हाँ बताइए।
अब अगर राजकुमार जी की चीज़ मुझे सूट कर गई तो, अ, मैं राजकुमार जी के पास ही जाऊँगा हर चीज़ पूछने से पहले, है ना? तो क्या इस केस में राजकुमार जी अगर ऐप से हट गए तो मैं भी हट गया ऐप से, तो ऐसा कुछ फेस करने के लिए आपने कुछ, अ, मतलब how do you deal with that as a businessman?
As a businessman, you need to respect, uh, you need to respect decision of people who are involved here, right? सबकी फ्री विल है, सबको अपने अपने निर्णय लेने के अधिकार हैं, तो फिर as a businessman you deal it as a gentleman and and
मतलब आप लॉक नहीं करते किसी को।
कैसे लॉक कर सकते हो आप किसी को? नहीं कर सकते हो, नहीं कर सकते हो। तो फ्री विल है लोगों के पास, पर आप अपना व्यवहार ऐसा रख सकते हो कि लोग आपको छोड़ के जाना ना चाहें। तो राजकुमार जी हमसे बहुत समय से जुड़े हुए हैं।
ये बहुत अच्छी बात लगी आपकी, मुझे बहुत अच्छी बात लगी और नो डाउट इसीलिए लोग आपसे जुड़े हुए हैं और इतने सारे यूज़र्स भी जुड़े हुए हैं।
मैं राजकुमार जी से बात करना चाहूँगा थोड़ी कि आ, मैं चाहता हूँ आप ना थोड़े अपने क्लाइंट के एक्सपीरियंसेस बताओ कि आपने किन किसी के साथ डील करा हो, किसी की प्रॉब्लम इस तरीके से सॉल्व करी हो, वो यहाँ से यहाँ आ गए हो, या फिर आपने बहुत मैसिव चेंज ला दिया उनकी लाइफ में। थोड़ा रियल लाइफ एग्जांपल से बताओ।
आ, ऐसे बहुत सारे कंसर्न, बहुत सारे केसेस हैं, कितने में हैं, पर प्रैक्टिकली कुछ एक, एक एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केस में अगर मैं बताऊं आपको तो आ, पाकिस्तान का है।
अच्छा।
When I started my journey तो एक मैं जस्ट उनको बता ही रहा था रास्ते में आते हुए केस, मैंने कहा एक पर्सन, एक लेडी जो आ, वैसे कैथलिक है, पर because of that pressure of conversion उनको मोहम्मडन्स धर्म अपनाना पड़ा।
हम्म।
तो वहाँ पे कुछ बताने जानने का, फ्यूचर जानने का कुछ नहीं होता था। शी जस्ट कॉन्टैक्ट मी और प्लेटफॉर्म पे आए और मतलब हेजिटेशन के अंदर में तो मैंने दो पिन पॉइंट, एक एस्ट्रोलॉजी अच्छे एस्ट्रोलॉजर होने पर ये होता है कि जब तक आप उसका पास्ट नहीं पढ़ पा रहे हो आप उसका फ्यूचर नहीं पढ़ सकते। तो मैंने उनको दो तीन पॉइंट ऐसे पूछे, मैंने कहा क्या ये सही है? तो आप ही सोचिए कि आ, उनको ऐसा लगा जैसे मैं उनको देख रहा हूँ या मैं बोले are you able to you are watching me? तो मैंने कहा नहीं मैं वॉचिंग नहीं कर रहा हूँ, बट आपके कर्म पढ़ रहा हूँ और ऐसा ऐसा है। तो उस दिन मैंने उनको कुछ बातें करके छोड़ दी। तीसरे दिन उन्होंने मुझसे करीबन एक घंटे तक के आसपास बात करी और पूरा दुखड़ा अपना बताया। और हमारे एक एस्ट्रोलॉजर का सबसे बड़ा यही होता है कि क्लाइंट आपके पास में अपनी प्रॉब्लम लेके आया, उसको सुनो। जब तक आप उसकी पेन नहीं सुनोगे, हो सकता है आप अपनी शुरू कर दोगे, उसकी पेन नहीं सुनोगे, तो एक बार उसका पेन तो बाहर आए, तब आपको एक डिसीजन लेने के लिए, उसके प्लेनेट को समझने के लिए एक बहुत अच्छा वो मिलता है कि हाँ यार वाकई में ये है। तो जब मैंने समझा तो इट इट लाइक दैट कि एक कैथोलिक इंसान को एक उसका हस्बैंड की डेथ हो गई, अब दो बेटियां एक बेटा है, उसको उनको भी एक कन्वर्शन के ऊपर में डाला जा रहा है। तो she just ask me when I will die, मेरी मौत कब होगी? उनका क्वेश्चन सिंपल सा था। तो मुझे पता था कि करंट फेस इस पीरियड तक का ये है, तो ये निकालना ही निकालना है। और मैं इनको कह दूं कि यार ये ढाई साल निकालने हैं, नहीं निकलेंगे। तो उनको जैसे दो चार एक रेमेडीज़ करा करके थोड़े से चेंजेस दिखाए। मैंने कहा मैं एकदम मैजिक स्टिक तो नहीं करूँगा, पर आपको मैं ये कुछ परिवर्तन बता रहा हूँ, आप चेंज देखोगे। और वो चेंजेस होने स्टार्ट हुए। इस बात को आप मानेंगे कम से कम भी आज सात आठ साल होने आ गए, कंटिन्यूस वो क्लाइंट मेरा आज भी बना हुआ है। ऐसे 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 कैसे सेम क्लाइंट मेरा अमेरिका का है।
और उसने तो बहुत एक मेरा टेस्ट लिया। टेस्ट कैसे लिया आपको जान के ताजुब होगा। शी मतलब केम टू मी एंड उसने मुझसे पूछा अपने और अपने हस्बैंड के बारे में कि हमारा रिलेशनशिप क्या है। और मैंने एक बात बोली, मैंने कहा कि आप दोनों के रिलेशनशिप में ये पीरियड तक प्रॉब्लम है, इसके बाद में न्यूट्रल हो जाएगा। पर उसको एक ही बात कहा था कि he is connected with someone, बाहर उसका कुछ है तो वो मुझसे नहीं करता, अफेयर है तो वो मुझसे कुछ छुपाता है।
अफेयर।
उस मेरे से रीडिंग लेने के बाद भी उसको शक था मेरे ऊपर भी कि मैं कुछ हूँ। नेक्स्ट दिन वो हस्बैंड बन करके आई,
अच्छा।
नई आईडी से हस्बैंड बन के आई, डिटेल आई। जब मैंने वही बातें उनको दोहराई तो मेरे को बोलती है कि yes I am Jasmeet, I just came to you just to check you कि आप अपनी बात पे टिके रहते हो या बदल जाते हो। ठीक है, तो दैट डे आई गॉट कि मैंने कहा ऐसा भी हो सकता है हमारे साथ कि एक आदमी इस तरीके से हमारा वेरीफाई कर रहा हो, ऐसे हमारे को कर रहा हो, पर जो फेथ डेवलप हुआ आज इतने साल हो गए कनेक्टेड है। और मेरे, मेरा एक सबसे बड़ा यही है कि मेरे जितने भी क्लाइंट हैं वो रिपीटेड है, वो एक बार बात करेंगे वो दस बार आएंगे, क्योंकि उनका जो फेथ डेवलप होता है। क्योंकि मैं सिंपल सी बात है, मैं मैजिक स्टिक नहीं चलाता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, जो होनेस्टी के साथ में है आपको राह दिखाता हूँ। और वही एक सबसे बड़ा है, क्योंकि मैं जब मैं Bhagwat Gita को पढ़ता हूँ सबसे पहले मुझे मेरे कर्मों को खराब नहीं करना है। मेरे को ये साफ समझ में आता है कि मैं अपने कर्म, अगला जन्म मेरा ही नंबर है, मेरा प्रारब्ध खराब नहीं हो। लोग बाग अपना प्रारब्ध खराब करते हैं, पर यहाँ पर आपको एक चीज़ है कि मैं अगर आपकी लाइफ में कर रहा हूँ, ऐसे बहुत सारे केसेस आपको मैं बता सकता हूँ। ये तो बहुत छोटी चीज़ है। आप ये सोचिए कि एक बाप आपके पास में आता है और ये बोलता है ये मेरे बेटे की कुंडली है, इसके बारे में कुछ बताओ। तो मैं कहता हूँ कि कुछ परेशानियाँ चल रही है, कुछ ये है वो है। उसका सवाल है ये कब मरेगा,
बुरे
ठीक है, वो ये पूछता है ये कब मरेगा। जैसे अभी आपने बोला ना हुर्रे, तो ऐसे ही मेरे को भी लगा कि, कि ये क्या पूछ रहा है।
रात तेरी ये क्या पूछ रही है,
उससे मुझे भी गुस्सा आया, मैंने एक बाप होके बेटी पूछ रहा है, तो मैं भी थोड़े गुस्से में आ गया, एग्रेशन में। मैंने कहा वाई यू आर, मैंने आपके बाप हो क्या हो ये वो। जब मैंने आपको बताया ना, तो उस दिन मेरे को पहली बार लेसन मिला कि इंसान को सुनना चाहिए कि यार आप जब तक सुनो नहीं। तो उसने मुझे बताया वो मेंटल है और उसकी और उसके वाइफ की एज करीबन 72 प्लस हो गई है। अब वो दोनों इस स्थिति में नहीं है कि उसको करें, उसको चेन से बांध के रखते हैं घर पे स्थिति में।
क्या बात कर रहे हो,
उसको पॉटी उसकी मम्मी साफ करती है, खाना उसको खिलाया जाता है, और किसी दिन वो छूट जाता है, बाहर जाता है तो लोग उसको मारते हैं, ठीक है।
ओह।
तो उनको एक ही बात का डर है कि हमारे मरने से पहले ये चला जाए।
ठीक है, ऐसी स्थिति में एज ए एस्ट्रोलॉजर या आप एक ह्यूमन बीइंग हो, क्या डिसाइड करोगे, क्या उसको कंसल्टेंसी करोगे? वहाँ पर वो जो साइकोलॉजी होती है ना, हमारा जो मैंने आपको बताया मन, बुद्धि और अहंकार वाला जो एक गीता का वो है, वहाँ पर एक ही पॉइंट आता है कि इस बच्चे को इस स्थिति में लाने की क्या सॉल्यूशंस आपके पास में हैं जो आप गाइड करोगे और एक परिवर्तन ला सकते हो। तीन साल का एक पीरियड था उस बच्चे का। मैंने उनको एक बात कहा, आपको कितनी आशा है जीने की? बोले हम तो जीने को तैयार हैं, पर परमात्मा कब आंख उठा ले तो भरोसा नहीं है। मैंने कहा तीन साल निकाल लोगे, तीन साल निकाल लोगे कोई आशा, आशा निकलेगी। तो तीन साल भी शायद नहीं हुए थे, ढाई या पौने तीन साल हुए थे। तो एक एनजीओ से उनका एक कनेक्शन हुआ और उस एनजीओ ने उस बच्चे की जवाबदारी, जिम्मेदारी ली और उन्होंने उसको ग्रांटेड किया कि इसको हम मरने नहीं देंगे। तो अगर मैं एक नॉर्मल इंसान होकर बोलता अरे यार तुम तो बकवास पाप हो यार, ये क्या है ये, पर नहीं, ऐसा हमारे पास में बहुत सारे केसेस हैं। मैं ये क्या आपको कितने केसेस बता सकता हूँ जो हमारे पास स्पेशली आज का जो एक यंग जनरेशन चल रहा है लव एंड रिलेशनशिप को लेकर के, उसने छोड़ दिया, आई वांट टू सुसाइड, उसने ये कर दिया, आई मतलब ऐसे आते हैं।
नस काट लूंगी अपनी या काट लूंगा, ये सब
बिल्कुल बिल्कुल जीना नहीं है, वो वापस आएगा नहीं तो जीना नहीं है।
रिलेशनशिप है छह महीने का बस, या
छह दिन का है।
तो ये एक, एक हमारे एक, एक, एक हमारे एक लाइफ पाथ का एक डिटेल हो गया है कि
भव सागर है, सब बह रहे हैं इसमें।
वैसे सर ऐसा क्यों हो रहा है कि इतने ज़्यादा रिलेशनशिप्स नहीं चल रहे लोगों के आजकल, क्यों बहुत ज़्यादा चल रहा है? बी it कि शादी हो गई है या फिर चलो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड तो चलो ठीक है, वो वाला चीज, वो वाली चीज़ नहीं कि शादी हो गई है, बट शादी होके होने के बाद भी लोगों के रिलेशनशिप इतने नहीं चल रहे, अफेयर चल रहे हैं, ऐसा इतना क्यों हो रहा है ये?
एक ना वेव आ गई है मार्केट में।
मैंने अभी आपको एक बात बताई थी कि जैसे जैसे युग चेंज हो रहे हैं वैसे वैसे ज्योतिष चेंज हो रही है। ज्योतिष भी अपने आप को देश काल परिस्थिति अनुसार चेंज करती रही है। पहले क्या होता था, एक हमारी एक, एक, एक पारिवारिक एक जिम्मेदारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती थी, वहाँ पे हम लोग बंधे होते थे। हम जिस वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते जा रहे हैं, हम एक ओपन माइंडेड होते जा रहे हैं। हाँ, पहले तलाक नाम का शब्द अगर किसी परिवार में आता था तो ऊपर से नीचे तक सब हिल जाते थे, नहीं होना चाहिए, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। आजकल डाइवोर्स, आज शादी होती है, सेकेंड डे डाइवोर्स के लिए पेपर तैयार हो जाते हैं कि मेरे को तो ऐसा बोल दिया, तैयार है। अब हम आते हैं ज्योतिष के ऊपर में कि यार ज्योतिष के बाद भी ऐसा क्यों हो रहा है, उसके पीछे हमारी कुछ मिसकंसेप्शंस या मिस हम कह सकते हैं गलतियां हैं। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कुछ एक लिमिटेड कंसल्टेंसी लेते हैं कि यार पंद्रह से पंद्रह गुण, अठारह से अठारह गुण मिल गए, पास, पासिंग मार्क्स से शादी कर दो।
छत्तीस में छत्तीस गुण मिले थे सीताराम के, बताया जाता है कि राम सीता के छत्तीस छत्तीस गुण मिले थे। उसके बाद भी वियोग हुआ। क्यों हुआ? क्या गुण, क्या astrology फेल हो गई थी या क्या फेल हो गया था? कुछ फेल नहीं हुआ था। हम जिस कैलकुलेटिव पार्ट को आप लोग जो मोस्टली जो ये वाला जो छोटे मोटे जो क्या कहे कुछ गुण मिलाने मिलाए, टिपना देखा, अठारह अठारह सत्रह अठारह बीस इक्कीस मिल गए, यस कर दो। वहाँ पे क्या होता है, आप सिर्फ जिसको कहते हैं अष्टकूट मिलान, आठ कूट मिलान, इसको आठ तरीके से चेक किया जाता है। उसके अंदर में हम क्या करते हैं, हम लोग आपकी जेनेटिक्स को चेक कर लेते हैं कि जेनेटिक्स में क्या है, आपकी नाड़ी आपकी नाड़ी अलग अलग है, yes it's giving permission to get married, आपको संतान हो सकती है। आप लोगों की अगर नाड़ी दोष है तो प्रॉब्लम आती है। इस तरीके से आप लोगों का ताराबल क्या है, आप लोगों का ताराबल मैत्री हम कर लेते हैं। तो जब अष्टकूट मिलान मिल जाता है, इसके बाद में जो मेन चीज़ होती है वो होती है लॉन्गिटिविटी देखना कि किसी पर्सन की लाइफ में रिलेशनशिप और मैरिज स्टेबल है या नहीं है। आपको एक चीज़ और भी देखने को मिलेगी कि लोग बाग जब तक रिलेशनशिप में थे सब कुछ हरा हरा था, जैसे ही वो शादी में आए वहां काला काला होना स्टार्ट हुआ और वो रोज एक दूसरे को पंपिंग करना शुरू हो गए कि तुम्हारे से शादी करके मेरी जिंदगी खराब हो गई, तुम्हारी वजह से मेरा ही हो गया।
और खराब।
ये कुछ नहीं हुआ, थे वही थे, ये लव था पहले भी था, पर शादी के बाद में क्या कन्वर्शन हुआ? कन्वर्शन ये हुआ कि पहले वो फिफ्थ हाउस से कनेक्टेड थे, वो they are in a love and relationship. Horoscope का एक जो फिफ्थ हाउस होता है वो आपका लव रिलेशनशिप का हाउस होता है। जब हम उसको शादी में की तरफ बात करके डाइवर्ट करते हैं तो वह आपकी लाइफ पार्टनर बन जाती है, और लाइफ पार्टनर का हाउस होता है सेवन्थ हाउस। तो रिलेशनशिप तो आज भी है, पर अब आप आ गए हो सेवन्थ हाउस पे। अब आपकी लाइफ में डेस्टिनी के अंदर में सेवन्थ हाउस की लॉन्गिटिविटी नहीं है, आपको मैरिटल लाइफ का सुख ही नहीं है, तो होगा क्या, वो ब्रेकअप हो जाएगा, वो वियोग में चला जाएगा या प्रॉब्लम आएगी, ट्रबल आएगी। और वहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, बाउंडेशंस। कि रिलेशनशिप में तो आप आज़ाद थे, रोज घूम रहे हो, कर रहे हो, खा रहे हो, पी रहे हो, एवरी, पर जब पारिवारिक परिस्थिति के अंदर बाउंडेशंस में आए हो, उसमें जब एक प्रेशर आता है वो आपको एक प्रॉब्लम डालता है और वहाँ पे सबसे बड़ा होता है। तो जब हम कुंडली हमारे पास में आती है तो हम लोग ये चीज़ देखते हैं कि आप रिलेशनशिप में हो, रिलेशनशिप के बाद जब मैरिटल रहा उसमें जाओगे, क्या वहाँ पे आपको लॉन्गिटिविटी मिल रही है? अगर कोई प्रॉब्लम्स आ रही है तो उसका हम उसी समय उपाय बताते हैं, पहले ये उपाय करो फिर शादी में जाओ।
अच्छा।
पहले ये उपाय करवाते हैं, फिर उनको मैरिटल लाइफ में जाने की परमिशन देते हैं कि भैया सिर्फ गुण मिला करके ही उसमें मत चले जाओ।
सर इस हिसाब से तो अगर मैं किसी को किसी से किसी को डेट भी करना चाहता हूँ या प्यार करना चाहता हूँ, सबसे पहले तो मुझे उस बंदे की डेट ऑफ बर्थ पहले ही पता कर लेनी चाहिए कुंडली, इस हिसाब से तो।
एग्जैक्टली exactly. आप तो आप तो सिर्फ अभी आ, बं, बंदे और बंदी की बात कर रहे हो, यहाँ तो सासू माँ और सास के डिटेल भी लेकर के आते हैं, मेरी इन लॉ से बनेगी कि नहीं बनेगी,
वो सही चीज़ है वैसे, शादी से पहले अगर पूछ ले रहे तो।
हमारे पास तो क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं कि ये मेरी इन लॉज है, मेरी मदर इन लॉ है, इनकी और मेरी ट्यूनिंग बनेगी कि भी नहीं बनेगी।
सर लेकिन ये पूछना ना ऑकवर्ड हो जाता है, लड़की से बात कर रहे हैं जरा अपनी मम्मी के डीओ भी देना, उनका टाइम देना जरा,
वो पहले ही समझ जाएगी ये ब्याह करना चाह रहा है।
ये थोड़ा सा ऑफ हो जाएगा फिर, बनने से पहले ही ऑफ हो जाएगा।
ऑफ हो, देखो सर, सुनो, किसी किसी इंसान को एक पहले से एक मेंटेलिटी है, मैंने आपको बताया साइकोलॉजी है कि यार मेरे को आज़ादी चाहिए, मेरी सासू माँ या मेरा मदर इन लॉ कुछ ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग वाली तो नहीं है, कहीं वो मुझे ये नहीं बोल देवे कि भाई ये ये चीज़ें नहीं करना है, तो एक साइकोलॉजी पहले से बन जाती है।
तो करनी क्यों है ऐसी हरकतें फिर? <laughs>
ओके, ये एक हमारा एक सामाजिक ये हो गया है कि जो ये सास बहू के नाटक आए ना, इन्होंने मोस्टली सब लड़कियों के दिमाग में एक चीज़ डाल दी कि सर सास खराब है।
सर मेरे को तो लगता है अगर, अ, अपनी मैरिड लाइफ सही करनी है तो अपनी बीवी की बात ना अपनी मम्मी को बताओ ना मम्मी के बात बीवी को बताओ, एकदम बढ़िया चलेगा, चुगली उगली मत करो, है ना।
बहुत बेसिक है ये, तुम्हारे ना बताने के बाद भी बहुत चीज़ें इधर उधर हो जाएंगी।
मतलब
हाँ,
ये तुम्हें लग रहा है कि तुम,
जब तुम ऑफिस जाओगे तो पीछे तो दो ही लोग बचेंगे।
कुछ ना कुछ तो हो जाएगा।
ये तुम्हारा अहंकार बोल रहा है कि तुम चीज़ें मैनेज कर लोगे, सुन रहे हैं जो
कोई वैसे मैरिड बंदा बता सकता है ये।
ये ये बिजनेसमैन बोल सकता है कि नहीं हो पाएगा।
<laughs>
दोनों के फोन में Anytime Astro डाउनलोड करवाओ।
एक मैरिड और एक बिजनेसमैन ही अच्छी राय दे सकता है।
हाँ।
आप इसको इस तरीके से देखिए कि आपने कह दिया कि आप नहीं बताओगे, उसने कह दिया आप नहीं बताओगे, पर आप एक चीज़ को देखो ले दे करके हम घूम फिर करके वहीं आ गए कि एक दो पर्सन की साइकोलॉजी बहुत बड़ा मेजर रोल करती है कि क्या वे दोनों एडजस्ट करने वाले पर्सन हैं, psychologically they are prepared to do adjustment. कहीं इनकी मदर सिर्फ एक बात लेके चली हो कि भाई मैं अपना ही चलाना चाहती हूँ, मेरे हिसाब से ही रहे, तो आप कितने भी बात छुपा लो प्रॉब्लम आएगी। अगर लड़की इस तरीके से एडजस्टेबल है कि भाई मैं अपने आप को एडजस्ट करने को तैयार हूँ for the because of I love him, तो वहाँ पे भी वो कॉम्प्रोमाइज़ और एडजस्टमेंट करेगी, तो यहाँ पे चेंजेस होंगे। पर ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ इनकी मदर को बोल दूँ या मैं आप उस लड़की को बोल दूँ कि तुम ही सब एडजस्टमेंट करो। तो ये हम, ये जो मैं आपको बैलेंस करने की बात कर रहा हूँ, the balance is the main thing which we have to do in every part. यहाँ तो ठीक है, आप तो इसकी बात करो, मैं तो कह रहा हूँ आज ऑफिशियल के अंदर में देख लो आप, most, most of the most problems कहाँ से आती है? Tuning in between the officers. आपकी ट्यूनिंग अगर अच्छी है तो वहाँ पे भी आपकी बन जाती है, और अगर आपकी ट्यूनिंग ही नहीं है तो वहाँ पे नहीं बनती है। वहाँ पे भी क्या होता है, adjustment. The main thing is that यहाँ का कीड़ा आपको कंट्रोल करना है, इसको हैवी नहीं होने दो।
सर आप अपने business डिसीजंस भी इनसे पूछ के लेते हो business में?
Business डिसीजंस नहीं, पर हाँ ऐप रिलीजेस हो गई। अब जैसे श्राद्ध चल रहा है तो हमारी कोई रिलीज नहीं जाएगी वैसे, for example, right, this is one of the things that we follow diligently because we do believe in Vedic. हम, हमें विश्वास है वैदिक साइंसेस के ऊपर कि हमारी जो भारतीय सभ्यता थी वो बहुत ही उन्नत सभ्यता थी, उसके द्वारा बताई गई चीज़ें, नियम बहुत ही उच्च क्वालिटी की विज्ञान है।
इसमें कोई दो राय नहीं है मेरे दिमाग में तो कम से कम। और इस यही एक बहुत बड़ा कारण है कि हमने Anytime Astro जैसा एक प्लेटफॉर्म बनाया है, क्योंकि हम चाहते हैं कि ये जो साइंस है ये लोगों तक पहुँचे, क्योंकि अभी बहुत ज़रूरत है कि लोगों को सही गाइडेंस मिले।
सर जैसे किसी बिजनेसमैन के पास प्रॉब्लम आती है, वो एस्ट्रोलॉजर के पास जाता है, आपका तो business ही astrology से रिलेटेड है, तो आई वांट टू नो कि आपके क्या चैलेंजेस आते हैं business में, if you can share your challenges you face in day to day life.
Day to day every जब भी आप काम पे जाते हो, नए चैलेंजेस आपके लिए तैयार होते हैं एज अ बिजनेसमैन। ऐसा नहीं है कि बहुत ही हंकी डोरी लाइफ है। आप जाते हो, नए नए चैलेंजेस रोज़ तैयार हैं आपके लिए। कभी कोई टीम का चैलेंज है, कभी कोई टीम का चैलेंज है, कभी कोई एस्ट्रोलॉजर किसी बात का बुरा मान गया, कभी कोई एम्प्लॉय किसी बात का बुरा मान गया। चीज़ें मैनेज करके चलनी पड़ती हैं। Every day there is a new challenge. अब कुछ स्पेसिफिक है आपके दिमाग में तो आप बताइए, मैं बताऊंगा आपको उस बारे में।
मतलब मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप रिगरसली अपनी कुंडली देख के चीज़ें करते हो या डेली आप किसी एस्ट्रोलॉजर से कंसल्ट करते हो कि आज का दिन क्या, जैसे आपकी ऐप पे तो अपडेट्स आ जाती है कि आज आपका दिन ऐसा जाएगा, और आप चाहते हो कि लोग भी फॉलो करें, तो क्या खुद ओनर फॉलो करते हैं?
मैं एस्ट्रोलॉजर्स मैं एस्ट्रोलॉजर से घिरा रहता हूँ और मेरा astrology as a subject matter मेरे को बहुत इंटरेस्ट है इसमें। तो हमारे जो डिस्कशंस होते हैं वो स्पेसिफिकली मेरी कुंडली पे नहीं होते, पर हमारे हम पैटर्न्स ढूंढ रहे होते हैं कि कहाँ हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है।
अच्छा,
और ये खाली इंसानों पे लागू नहीं होती है वैसे, ये, ये कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, कितनी सच हैं कितनी झूठ हैं ये तो कोई क्लेम नहीं कर सकता। पर जैसे अपने फेमस एस्ट्रोलॉजर्स रहे हुए हैं India में पहले भी बहुत ज़्यादा, है ना, सी वी रामन साहब थे, बी वी रामन जी थे, B V Raman ji थे।
B V Raman, C V Raman ji, K N Rao साहब अभी भी हैं।
तो अब उनके अब एस्ट्रोलॉजिकल पत्रिका छपती थी उनकी, हर हर महीने छपती थी। अब आपको ये बात अगर पता चले कि 1944 में उनकी पत्रिका में ये छप गया था कि India as a country would get independence in 1947 between 15th August and 20th August. तो कितनी ज़्यादा बड़ी बात है ये। एक पूरे देश के लिए आपने ऐसी भविष्यवाणी कर दी जो कि सत्य हो गई। अब है इस पे विवाद है, हो सकता है कि कोई इसके अंदर ना मानता हो, पर मुझे लगता है कि हाँ ये चीज़ें पॉसिबल हैं।
पर आप फॉलो करते हो?
मैं फॉलो करता हूँ। चेस बैंक के बारे में सुना होगा आपने, उसके जो संस्थापक थे वो एक कहावत है उनकी कही हुई, वो कहते थे अगर आपको मिलियनर बनना है तो कोई भी बन सकता है, मेहनत करो, पर अगर आपको बिलियनर बनना है तो आपको ज्योतिष चाहिए चाहिए।
पर सर अगर मैं पूछूं how do you build that trust, क्योंकि ट्रस्ट बहुत ज़रूरी है इस चीज़ में कि एस्ट्रोलॉजर्स आपके लिए लॉयल है, आप उनके लिए लॉयल हो। सो क्योंकि ह्यूमन माइंड कुछ ना कुछ कभी भी खुराफात सोचता रहता है।
Giving them the right tools I think is very important. अपना काम वो ढंग से कर पाएँ, उसके लिए उनको सही टूल मिलने चाहिए, और वो टूल्स बनाना हमारी बैक एंड टीम का काम है। तो हमारा जितना भी कुंडली बनती है, जो भी बनती है, वो एक्यूरेटली बनती है क्योंकि हम खुद बनाते हैं, हम कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं करते। एवरी कैलकुलेशन जो भी होती है हमारे प्लेटफॉर्म पे, वो इंडिपेंडेंटली हमारे सर्वर पे हमारी बनाई हुई इक्वेशन से होती है।
ओ।
तो ये टूल्स आप अच्छे प्रोवाइड कर रहे हैं एस्ट्रोलॉजर्स को। एस्ट्रोलॉजर्स के साथ नियमित रूप से हमारी बैक एंड टीम कांटेक्ट में रहती है कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है आपको। अगर प्रॉब्लम है भी तो भी वो तुरंत बता सकते हैं जो भी उनको, जो भी उनका हमारे यहाँ पे कांटेक्ट है, who is an account manager for them representing Anytime Astro.
Sir मुझे एक चीज़ बताओ, अभी जैसे कल की बात है, नेपाल में अर्थक्वेक आया जिसको दिल्ली तक भी फील किया गया, तो क्या कंट्री वाइज भी या एरिया वाइज, जैसे अभी हिमाचल में आपदा आई, बहुत ज़्यादा फ्लड्स हो गए, या उत्तराखंड में फ्लड्स हुए, तो क्या एरिया वाइज astrology भी वर्क करती है? क्योंकि कैसे, मतलब वैसे मैं कभी-कभी सोचता भी हूँ, जैसे कई सारे लोग एक साथ दे मतलब हैव टू डाई, तो क्या उनकी एस्ट्रोलॉजिकली एक साथ लिखी थी, क्या, क्या वो Karma था, क्योंकि सब एक साथ पैदा नहीं हुए बट मरे एक साथ, तो ऐसा एरिया वाइज astrology होती है?
मुंडेन astrology बोलते हैं उसको। मुंडेन astrology के अंदर में अगर आप वृद्ध संहिता एक किताब है या नारद संहिता, उत्तर कालामृत, पूर्व कालामृत, ये सब पढ़ेंगे तो इसके अंदर में आपको जोनल वाइज नक्षत्र बेस पार्ट को डिवाइड किया गया। मैंने आपको बताया ना 360 डिग्री को हमने डिवाइड किया था 27 नक्षत्रों के अंदर में। वही जो चक्र आता है उसमें वो पर्टिकुलर एरिया और वो पार्ट आते हैं। मेरे को अभी मेरे पास में करंट में नहीं है, बट जिस अर्थक्वेक और जिसकी ये बात हुई और जो भी फ्रांस में सब हुआ था, एयरपोर्ट पे सेमिनार हुआ था, वहाँ पे मैं बोल के आया था कि टिल नवंबर फोर्टीन या का मैं डेट दे के आया था कि कुछ प्राकृतिक आपदा और इस तरीके की आने वाली है। अभी if you get with that video we will share with you कि वहाँ पे एयरपोर्ट पे in between the management we had I had I openly had told this कि उन्होंने पूछा था कि आपका कोई प्रिडिक्शन बताओ। मैंने कहा प्रिडिक्शन यही है कि everyone have to be cautious कि इस तरीके की कुछ चीज़ें होने की घटनाएँ बन रही है, क्योंकि ऐसे प्लेनेटरी ट्रांजिट जो मुंडेन astrology को कनेक्टेड कर रहे हैं, इफेक्टेड कर रहे हैं, ये पढ़ रहे हैं। तो ये आ, अगर आपके पास में एक मुंडेन astrology का पूरा कैलकुलेटिव पार्ट है तो यू कैन डिफाइन इट कि आप देखेंगे मोस्टली एक्लिप्स आपको या एक्लिप्स के बाद में जब भी ग्रहण आता है उसके बाद में आपको भूकंप मिलेंगे मिलेंगे। जब भी भूकंप एक्लिप्स आते हैं उसके आसपास आपको भूकंप मिलते हैं। वो पैंतालीस पंद्रह पंद्रह दिन का पहले सूर्य ग्रहण आएगा, फिर चंद्रमा ग्रहण आएगा, चंद्र ग्रहण पंद्रह फिर सूर्य ग्रहण आएगा, उसके पास में आपको एक्लिप्स मिलेंगे और एक्लिप्स के पास में आपको ये भूकंप, अर्थक्वेक, सुनामी आना, ये एक नॉर्मल सिनेरियो है, ये प्रकृति का है। मैंने आपको बताया ना कि पांच एलिमेंट्स जिस पे पूरा सिद्धांत टिका हुआ है Bhagwat Gita का, उस पांच एलिमेंट में जल एक एलिमेंट है, सूर्य आपको एनर्जी का बेस है। इन एलिमेंट्स के अंदर में फायर जो आती है और ये आती है, जब ये वो करती है तो इफेक्ट आता है। तो it is calculative part. But problem क्या हो गई, उस क्लासिक ऑफ astrology के अंदर में देशों के नाम नहीं लिखे हुए थे। वहाँ क्या था, आज भी India क्या है, जम्मू द्वीप। तो जम्मू द्वीप में कौन कौन आ गया, अफगानिस्तान भी आ गया, इधर श्रीलंका भी आ गया, ये पूरा एक बेल्ट था।
अब मेरे को आप पर्टिकुलर बोलो तो मेरे को क्या है, उसको थोड़ा सा और नैनो करना पड़ेगा, तो फिर लोग बोलेंगे ये तो इन्होंने अपना बनाया हुआ है, क्योंकि मैं उसको फॉलो नहीं कर रहा हूँ। मैंने आपको बताया ना, देश काल परिस्थिति पे ज्योतिष चेंज होती रही है और होती रहेगी। आज से सौ साल पहले की अगर मैं कोई भी किताब उठाऊंगा तो उसके अंदर में एक योग होता है देश निकाला। देश निकाला मतलब जब राजा आपको पनिशमेंट देता था, he kick out from your city, इसको देश निकाला करते। आज वो देश निकाला क्या हो गया, एब्रोड जाना। एवरीवन इज रेडी, आप भी तैयार हो, मेरा कब विदेश जाने का योग होगा, आप भी मुझसे पूछना होगे। पहले ये अपमान था, आज ये पुरस्कार हो गया, मैं भी अब्रोड जा रहा हूँ। तो वो चेंज रूल वही है, पर आज ये एक
जो आप एक बात बता रहे थे मुझे, टीले पे खड़े होके नक्षत्र को दिखाना।
हाँ, तो जिस मुंडेन astrology की हम लोग कल डिसीजन, हम ऐसे एक बात कर रहे थे कि vedic astrology जो हमारे, जिसको हम कहते हैं सनातन ज्योतिष या एक ऑथेंटिक astrology जो थी, हम लोगों की थी नक्षत्र बेस। इंडियन astrology को प्योरली नक्षत्र बेस थी। अगर आप जब पूरा आसमान खाली हो, आप छत पे जाके खड़े हो जाना, आपको सारे नक्षत्र नजर आएंगे बेल्ट में। तो जो पुराने ज़माने के जो पंडित लोग हुआ करते थे बिफोर नाइन्टी के बाद, पहले की बात मैं बताऊँ तो उन लोगों का तरीका क्या होता था कि इतने एजुकेटेड नहीं थे पब्लिक कि आपने बोल दिया कि दो साल बाद तेरा काम हो जाएगा तो दो साल तक गिनता रहेगा। वो अपने जजमान को बोलते थे शाम के समय टीले पे आना। टीला क्या होता है समझ रहे हैं आप, एक hilly place of that area. तो वो टीले पे जब उसको बुलाते थे तो उसको सिर्फ इतना बताते थे, देख ये तारा तेरे को नजर आ रहा है ना, ये तारा जिस दिन यहाँ आ जाएगा तेरा काम हो जाएगा या तेरी परेशानी कम होनी शुरू हो जाएगी। ऐसे ज्योतिष हुआ करती थी, क्योंकि ये तो आज हमको एक गैजेट्स मिल गए हम इतना करते हैं, बाकी एक हाथ की बनी हुई जन्मपत्री को बनाने के लिए दो दो तीन तीन दिन लग जाते थे। कैलकुलेशन पार्ट के अंदर में जो आपने कभी देखा होगा वो एक रोल आता था पूरा लंबा चौड़ा रोल खुलता था ऐसे पूरे पुने पुने। तो इतनी डीप हम लोग पहले भी करते थे और आज भी करते हैं। कोई इसको चैलेंज नहीं कर सकता कि हमारी कई कैलकुलेटिव पार्ट के अंदर में कि हमने जो निकाला कि ये मून ट्रांजिट हो रहा है और कहीं वो मून उस दिन ट्रांजिट नहीं हुआ। From that time, ancient time to till today, आज तक डिग्री वाइज में एक डिग्री का भी कहीं आपको फर्क नहीं मिलेगा।
सर एक बात आप बता रहे थे कि आप महाभारत के बारे में पढ़ रहे थे और आपको पता चला कि उस टाइम पे भी कुछ बताया था उन्होंने कि ये ये प्लैनेट, ये ये प्लैनेट्स हैं जो एग्जिस्ट करते हैं, तो उस टाइम से डिस्कवरी चलती आ रही है और नासा बताता है कि ये प्लैनेट है या नहीं है, तो थोड़ा उस बारे में बताओ आप।
हाँ। हाँ, कि नासा और जो वेस्टर्न astrologer थे, इन लोगों ने तो पहले भी बोला कि पृथ्वी गोल नहीं है, ठीक है, इन लोगों का ये अपने जो वेस्टर्न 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 थे, इन लोगों का कहना था कि पृथ्वी गोल नहीं थी।
नासा ने नहीं बोला होगा ऐसा। बहुत पुराने समय में वेस्टर्न के अंदर हाँ यही कॉन्सेप्ट था।
पृथ्वी गोल का तो बहुत सिद्धांत बाद में आया, पर हमारी वैदिक संस्था के अंदर में भूगोल करके एक सब्जेक्ट होता था, भूगोल पहले भी था, आज भी है। उसमें एक ही बात बोली गई थी, पृथ्वी गोल है। तभी बोलते थे पागल हैं ये, तो बोल रहे हैं भूगोल है, अगर गोल है तो सब जने टिके हुए कैसे हैं। ठीक है, ये हम आपको आर्यभट्ट और इन सब के अंदर में सूर्य सिद्धांत का सिद्धांत ले लीजिए ना, सूर्य सिद्धांत के अंदर में लिखा हुआ है कि पृथ्वी गोल का कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा, पर ये लोग एक्सेप्ट नहीं करते थे। बाद में एक्सेप्ट किया कि ये सब चीज़ें राइट थी। तो आप जिस हम एंशिएंट astrology की बात करते हैं, ये सब हमारे सूर्य सिद्धांत को अगर आप पढ़ते हो या आप क्लासिक ऑफ astrology को पढ़ते हो तो वो बहुत डीप है, इसके चीज़ का आपको वर्णन उसमें मिलता है। पर आजकल सब जने क्या करते हैं, कुकरी बुक्स को पढ़ते हैं, जिसको हम फास्ट मूविंग प्रिडिक्शंस के जो थ्योरीज लिखी होती है, और बस शुरू हो जाते हैं, ये ऐसा होगा तो ऐसा होगा। बहुत क्लियर कट मैं आपको भी बताता हूँ, आपके स्टेज पे एक ही बात बोलना चाहता हूँ, ज्योतिष में कोई थंब रूल न था, न है, न बनेगा। ज्योतिष में कभी थंब रूल नहीं रहा है। हर प्लेनेट, कोई भी प्लेनेट उठा लो आप, कोई कहता है कि सूर्य अच्छा है, मैं कहता हूँ सूर्य खराब, मैं प्रूव कर सकता हूँ किधर खराब है, क्योंकि आपका जो मैं पांच एलिमेंट की बात कर रहा हूँ, कोई भी एलिमेंट आपका एक्सिस होना अपने आप में, जैसे कहते हैं ना कि कोई भी अति होना आपके लिए नुकसानदायक है। तो यही चीज़ को हमको बैलेंस करना है कि कोई एक्सट्रीम है बॉडी में, अगर मैं कहता हूँ आपका सूर्य टू मच एनर्जेटिक है तो आपको क्या बन जाएगी, आपकी ईगो इतनी तगड़ी हो जाएगी, आप ज़िंदगी के किसी रिलेशनशिप में एडजस्टमेंट नहीं करोगे, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। और अगर आपका चंद्रमा बहुत ज़्यादा डिप्रेस है तो आप एक साइकिट्रिस्ट, एक साइकिक पेशेंट बन जाओगे। हर समय आपको एक ही बात होगी, गोली खाना है सोना है। ऐसी अभी एक, एक जैसे मैंने आपको बताया कि एक एग्जाम्पल दिया मैंने भी आपको इसका, मैं एक दूसरा एग्जाम्पल देता हूँ ज्योतिष का कि चंद्रमा और शनि का योग किसी भी एस्ट्रोलॉजर के पास ले जाना, वो बिठते ही पहले बोलेगा तुम्हारा तो विष ही दोष है, तुम्हारा तो विष दोष है, हवा नहीं है विष दोष, डरना नहीं है। ये विष दोष एक इस तरीके से है कि एक आपको इमोशनल भावनात्मक इंसान बनाता है। और अगर मैं इसको राइट डायरेक्शन में, अगर मेरे पास कोई आता है क्लाइंट और जब मैं इसको पढ़ता हूँ कि यार वाकई में ही इन दोनों प्लेनेट की जो प्लेनेटरी पोजीशन है अच्छी है, तो ये दुनिया का सबसे बेस्ट साइकेट्रिस्ट बन सकता है चंद्रमा को यूज़ करके, शनि को यूज़ करके सबसे बढ़िया फिलोसफर बन सकता है। इससे बढ़िया कोई फिलोसफर पैदा नहीं हो सकता कि जिसके विषय दोष है। आपको यूज़ करना आना चाहिए, हाउ टू यूज़ नेगेटिविटी. एक मंगल रोड का गुंडा बना देगा, वही मंगल लड़ने पर जब आएगा तो आर्मी में, सेना में जाके बॉर्डर पे खड़ा कर देगा, कर्नल बना देगा। आपको यूज़ करना आना चाहिए उस एनर्जी को किस बात पे। एक नॉर्मली मैं बताऊं, आप एक हाथी को देख लो, एक हाथी को अगर मैं करता हूँ, आप उसके महावत हो, ठीक है, आपके पास में एक हाथी है, आप उसके महावत हो। इसी हाथी को अगर मैंने आपको गाइड किया पानी में ले जाना, वो क्या करेगा? वो खेलेगा, वो मस्ती करेगा, इंजॉय करेगा, आपको भी नहलाएगा, करेगा। मैं कहता हूँ इस हाथी को ले जाके वार में ले जाना, वो लड़ने पे आ जाएगा, वो कुचल देगा, जो सामने आएगा उसको कुचल देगा। यही हाथी को मैं बोलूँगा इसको खेत में ले जा करके या इसको जंगल में ले जाके काम करवाना, वो आपका बंधक बन के करेगा। आप महावत हो, हम ही आपको गाइड करेंगे इसको यूज़ कहाँ किस डायरेक्शन में करना है, तब आप अपने आप को यूटिलाइज कर पाएंगे। और यही मेन मकसद है astrology का कि भगवान ने आपको संचित कर्म से प्लेनेटरी पोजीशन तो दे दी है, किस डायरेक्शन में यूज़ करना है ये आपको जानना है, और यही हम आपको बताते हैं।
जब तक ये जानेंगे नहीं कि कौन सा प्लैनेट हमें कैसे बेनिफिट कर सकता है या फिर कैसे हमारे लिए मेलेफिक है, जब तक हम ये जानेंगे नहीं, why how would we act upon it, काम कैसे करेंगे उसके प्रति अपन।
और जानेंगे कैसे? Anytime Astro को डाउनलोड करके।
Anytime Astro पे आके।
तो दोस्तों ख़त्म करते हैं इस मज़ेदार एपिसोड को। बहुत कुछ आज हमने नया सीखा और Anytime Astro का जो डाउनलोड लिंक है वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं। आप भी अपनी day to day life easy कर सकते हैं, अपने रास्ते को थोड़ा और स्मूथ कर सकते हैं। देखो होना तो वही है जो होना है, बट आप अपने रास्ते को जीपीएस मैप की तरह थोड़ा सा गाइडेंस लेके और स्मूथ कर सकते हैं ताकि आप अपनी मंजिल तक जल्दी पहुंच जाएं। बाकी मिलेंगे आपसे नए पॉडकास्ट में।
भाई इस पॉडकास्ट को शेयर ज़रूर कर देना, सही लोगों तक ज़रूर पहुंचा देना, और अगर मज़ा आया तो लाइक भी कर देना, कमेंट में अपनी राय भी डाल दो, हम सारे कमेंट्स पढ़ते हैं, है ना।
बिल्कुल।
सब्सक्राइब भी कर देना। टिल then bye bye, मिलते हैं नए पॉडकास्ट में। जय श्री राम।
जय श्री राम।
जय श्री राम।